Hey guys welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे arrays के। तो array का टॉपिक को आज का हम हम क्लियर करेंगे। तो array में जो जो टाइप्स होते हैं, array के एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस, उसके बाद array को थ्योरी थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों वेज हम करेंगे। और उसके बाद array के टाइप्स जिसमें one D, two D, three D ये सब आते हैं। तो ये सब कुछ आप मैं आज मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा कि array का बिल्कुल कंप्लीट गाइड होएगी आज, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखना, तो बिल्कुल सिंपल वे में आपको समझाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी video. So let's start it. तो गाइज array को हमने java में क्यों यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस सबसे पहले हम इसकी मीनिंग जान लेते हैं कि मीनिंग क्या होता है। Array is a collection of similar similar data type which store same data type only. तो array में क्या होता है कि हमने अगर कोई भी वैल्यू स्टोर करनी है ना, तो सेम डेटा टाइप की स्टोर करेंगे करेंगे। फॉर एग्जांपल अगर हमने इंटीजर डेटा टाइप इंटीजर की वैल्यू स्टोर करनी है तो हमने इंटीजर डेटा टाइप लगाएंगे। अगर हमने वहाँ पे स्ट्रिंग डेटा टाइप लगा दिया तो हम सिर्फ स्ट्रिंग की वैल्यू को स्टोर करेंगे। अगर हमने फ्लोट का डेटा टाइप लगा दिया तो सिर्फ फ्लोट की वैल्यूज़ को स्टोर करेंगे। तो इसमें क्या है कि हमको लिमिटेशन हो जाती है कि हम उसी डेटा टाइप से रिलेटेड ही डेटा को स्टोर करेंगे। तो इसमें ये नहीं होता कि आपने स्ट्रिंग भी स्टोर करना है, इंटीजर भी स्टोर करना है, फ्लोट भी स्टोर करना है, बूलियन वैल्यू भी स्टोर करनी है। तो आप ये सब कुछ इसमें नहीं कर सकते, आप एक बार में सिर्फ ए, एक डेटा टाइप की वैल्यू को ही स्टोर कर पाओगे। तो ये एक लिमिटेशन होती है array की, ठीक है। तो ये था एक मीनिंग array का। अब हमने चेक करेंगे कि विदाउट array और विद array क्या था। विदाउट array हम प्रोग्राम में कैसे वैल्यू को स्टोर करते हैं और array के साथ में हम वैल्यू को कैसे स्टोर करते हैं, ठीक है। तो विदाउट array में देखो मैंने लिया एक data type int employee ID variable लिया, उसके बाद 101। तो इंट एम्प्लॉय आईडी की वैल्यू मैंने डाल दी 101। अगर एम्प्लॉय आईडी 2 की वैल्यू डालूंगा तो 102। तो ऐसे मैं सारे ऑब्जेक्ट में वैल्यू को स्टोर करता जा रहा हूँ, इंट एम्प्लॉय आईडी 103। तो ऐसे चलते जाएंगे। और हमने अगर एक हज़ार डालनी है, एक हज़ार वैल्यू स्टोर करनी है, तो क्या करूँगा मैं, एक हज़ार बार इसको रिपीट करूँगा और क्या आ जाएगा, int employee ID one thousand equal to one thousand. तो ये सारी एम्प्लॉय आईडी मेरे को, अगर हमने array यूज़ नहीं करे तो सारी एम्प्लॉय आईडी को हमको ये लिखना पड़ेगा, ठीक है। इस सारी एम्प्लॉय आईडी मेरे को बनानी पड़ेगी, int employee ID one two three four five twenty fifty. तो ये सब कुछ हमको हज़ार तक लेके जाऊंगा। अगर मैंने हज़ार वैल्यू स्टोर करनी है तो हज़ार एम्प्लॉय आईडी बनाऊंगा मैं, ठीक है। तो ये तो था विदाउट array. अगर हम विद array में बात करेंगे तो देखो यहाँ पे सिर्फ आपने एक ही लाइन में ये सारा काम हो जाएगा आपका। आपने क्या करना है, इंट एम्प्लॉय आईडी का array बनाया और उसके अंदर आपने 1000 की वैल्यू को डाल दिया। अब इसमें आप 1000 वैल्यू को स्टोर कर सकते हो, ठीक है। आपको बार बार आईडी के अंदर उसको जनरेट नहीं करना पड़ेगा। एक ही बार आपने एम्प्लॉय आईडी डाली, अब इसके अंदर आप जितनी हज़ार वैल्यू आप स्टोर कर सकते हो, ठीक है। तो ये बन गया array. array में देखो कि ये विदाउट array इतना बड़ा प्रोग्राम बनेगा और विद array देखो ये छोटी सी दो एक लाइन में आपको ये सारा काम एक ही लाइन में हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। अब आगे चलते हैं, सबसे पहले हम इसकी बात करेंगे एडवांटेजेस की, कि क्या एडवांटेज होती है। तो देखो it can store directly object, तो ये डायरेक्टली ऑब्जेक्ट में स्टोर कर सकता है, ठीक है। तो अभी मैंने अभी आपको एग्जांपल बताई है ये वाली, तो ये ऑब्जेक्ट ही है, ठीक है, ऑब्जेक्ट के अंदर डायरेक्टली स्टोर करता है, ठीक है। अब इसका एग्जांपल देख लेते हैं। देखो कंपनी नाम का मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया सी, सी को सी array, उसके अंदर मैंने कंपनी के अंदर क्या डाल दिया हंड्रेड। तो इस मीन्स की कंपनी का जो ऑब्जेक्ट है उसके अंदर हंड्रेड वैल्यू को हम स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए हमको बार बार उसके ऑब्जेक्ट बनाने की ज़रूरत नहीं है, एक ही बार हमने उसको array में डिफाइन कर दिया, ठीक है। अब अगर किसी चीज़ का एडवांटेज होता है तो उस चीज़ का डिसएडवांटेज भी होता ही है, ठीक है। अब इसका डिसएडवांटेज भी है, इसका डिसएडवांटेज कुछ ज़्यादा ही है, तभी हमने array के बाद अब array लिस्ट को यूज़ करते हैं। array का जो एडवांस वर्जन है array लिस्ट, तो array लिस्ट तभी आया क्योंकि इसकी डिसएडवांटेजेस बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। तो देखते हैं क्या क्या ड्रॉबैक थे इसके। पहला है फिक्स्ड साइज। तो array का क्या होता है कि साइज फिक्स होता है, जो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था। अगर हमने इंटीजर की वैल्यू 1000 डिफाइन कर दिया तो इसके अंदर हम 1000 स्टोर करेंगे, उससे ना तो ज़्यादा उससे ना तो कम। अगर हमने ज़्यादा करना तो यहाँ पे फिर चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद मेमोरी वेस्टेड, अगर हमने देखो हज़ार डाल दिया, इसकी array की वैल्यू हज़ार डाल दी, बट अगर हमने स्टोर करना है 900 समथिंग 900 पॉइंट कुछ स्टोर करना, तो फिर क्या होएगा कि बाकी की मेमोरी क्या होएगी, वेस्ट होएगी। नेक्स्ट देखो store only similar data type, जो मैंने अभी आपको बताया कि ये सिमिलर डेटा टाइप को स्टोर करेगा। अगर आपने डेटा टाइप इंटीजर दिया तो इंटीजर वैल्यू स्टोर करेगा, अगर डेटा टाइप स्ट्रिंग दिया तो स्ट्रिंग वैल्यू को स्टोर करेगा, अगर फ्लोट दिया तो फ्लोट को स्टोर करेगा, ठीक है। तो ये ऐसे है कि एक टाइम में एक डेटा टाइप स्टोर करेगा। If integer type store only integer, जो अभी मैंने आपको बताया कि इंटीजर टाइप होएगा तो इंटीजर वैल्यू स्टोर करेगा, अगर स्ट्रिंग डेटा टाइप होएगा तो स्ट्रिंग वैल्यू को स्टोर करेगा, ठीक है। अब देखो एक और लाइन आई है, if delete one value from array then have to traverse all back end array. मतलब कि array में क्या होता है कि हमने 1000 का डिफाइन कर दिया, बट अगर अगर इसमें से हमको बीच में से कोई वैल्यू डिलीट कर देनी है फिर हमको क्या करना पड़ेगा कि सारा को ट्रेवर्स करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखते हैं इसके टाइप्स ऑफ array की, array के क्या क्या टाइप्स होते हैं। पहला होता है सिंगल डायमेंशनल array और होता है मल्टी डायमेंशनल array, ठीक है। तो दो टाइप्स के array होते हैं, सिंगल डायमेंशनल और मल्टी डायमेंशनल। अब देखो सिंगल डायमेंशनल में क्या क्या आएगा, वन डी array आएगा, ठीक है। वन डी मतलब one dimensional array. So one dimensional array क्या होता है कि it can be row and it can be column.
अब आगे बात करते हैं मल्टी डायमेंशनल में। देखो 2D और 3D दोनों होते हैं मल्टी डायमेंशनल में। ये हमेशा याद रखना, ये क्वेश्चन बन भी जाता है कि वन डी array तो हमको पता होता है कि सिंगल में आएगा, लेकिन 2D और 3D दोनों मल्टी डायमेंशनल में आते हैं, ठीक है। हम सोचते हैं कि 2D आएगा लेकिन 3D भी होता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है कि multiple row and multiple column, इसमें क्या होता है सिंगल रो सिंगल कॉलम, और मल्टी में होता है multiple row and multiple column. अब आगे चलते हैं, देखो वन, अब सबसे पहले हम बात करेंगे वन डी array की, ठीक है, कि वन डी array क्या होता है। इसमें वन डी array में पहले हम क्या करेंगे, डिक्लेरेशन पढ़ेंगे इसकी, फिर क्रिएशन पढ़ेंगे और फिर इनिशियलाइजेशन पढ़ेंगे। अब ये तीन चीज़ें क्या होती है वो मैं अभी आपको आगे बताता हूँ, क्योंकि इन तीन चीज़ों का हमने प्रोग्राम में यूज़ होता है, ठीक है। पहले वन डी array को डिक्लेरेशन करते हैं, फिर क्रिएशन और फिर इनिशियलाइजेशन। हम चाहे तो इसको तीनों को इकट्ठे भी यूज़ कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको एक एक चीज़ करके बताऊंगा, ठीक है। पहले अपने क्रिएशन करना है, A equal to new int, हमने सॉरी पहले ना डिक्लेरेशन करना है, ये क्रिएशन मैंने पहले लगा दिया। सबसे पहले हम करेंगे डिक्लेरेशन, ठीक है। तो डिक्लेरेशन में देखो सिंपली मैंने इंट array ए ले लिया, ठीक है। उसके बाद अगर स्ट्रिंग की फॉर्म में डेटा स्टोर करना है तो string array ए, ठीक है। और एक और लाइन देखो, at declaration time we can't declare its size, ठीक है। जब हम डिक्लेयर करते तो यहाँ पे हम इसका साइज नहीं डाल सकते। जब जैसे ये array है, इसके अंदर मैं वन थाउजेंड या टेन जितनी भी मैंने वैल्यू स्टोर करवानी है वो मैं यहाँ पे नहीं डाल सकता, तो मैं इसका साइज यहाँ पे डिफाइन नहीं कर सकता, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक आया है ऑप्शन कि इंट, यहाँ पे इन्होंने array के साइज डिफाइन कर दिया टेन, तो ये क्या होएगा, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने तभी लिख के बताया आपको, क्योंकि ये वाले दोनों सही थे, बट हमने पहली लाइन लिख दिया कि कांट डिक्लेयर इट्स साइज, तो साइज को हम डिक्लेरेशन में डिफाइन नहीं कर सकते, ठीक है। अब आगे देखो इंट ए बी, तो यहाँ पे क्या कर दिया मैंने, ए और बी दोनों क्या बना दिए, array बना दिए, ठीक है। इंट array ए बी, तो यहाँ पे भी दोनों क्या है, array है। अब नेक्स्ट देखो इंट ए array और बी स्पेस पाके बी मतलब अलग से हो गया, तो यहाँ पे क्या हो गई, ए तो array है बट बी array नहीं है, ठीक है। देखो क्योंकि ए जो array के साथ में है बट बी जो है वो array से भी दूर है और ए से भी दूर है। या तो ये होता कि बी array के साथ में होता तो दोनों बन जाते, यहाँ पे भी देखो इकट्ठे है, बट बी अभी अलग है ए से, तो ए तो array बन गया बट बी array अलग से नहीं बना, तो B is not array, B एक वेरिएबल रहा और ए बन गया एक array, ठीक है। तो देखो डिक्लेरेशन तो हो गया इसका, अब हम करेंगे क्रिएशन। तो क्रिएशन में देखो कैसे होता है, इंट ए पहले हमने बनाना सीख लिया, अब ए के अंदर वैल्यू को स्टोर भी करवाना है, तो अब यहाँ पे अब हम इसका साइज डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो इनिशियलाइजेशन में, सॉरी डिक्लेरेशन में हमने साइज नहीं दे सकते थे, बट क्रिएशन में हम साइज दे सकते हैं। तो देखो int A equal to A तो हमने बना दिया, इनिशियल डिक्लेरेशन में हमने ए बना दिया था, ए का वेरिएबल बना दिया था। अब इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, इसका साइज डिफाइन कर रहा हूँ थ्री, ठीक है।
नेक्स्ट देखो डेक्लरेशन विद क्रिएशन। अब हमने डेक्लरेशन पहले अभी जो पढ़ा था उसके साथ हम क्रिएशन दोनों को इकट्ठे बनाते हैं। देखो अभी हमने पढ़ा था इंट ए, इतना पढ़ा था हमने, ये था डेक्लरेशन का और ये पार्ट आ गया क्रिएशन का। तो अब हमने इकट्ठा कर दिया, इंट ए array बना दिया, उसके अंदर हमने न्यू इंट बना के थ्री मतलब इसका साइज दे दिया array का। तो क्या हो गया, ये वाला पार्ट इतना हो गया डेक्लरेशन और यही वाला पार्ट इतना हो गया क्रिएशन का। तो, तो हमने क्या कर दिया, दोनों को इकट्ठा कर दिया, ठीक है। तो ये होता है क्रिएशन। देखो एक और मैंने डेक्लेरेशन और क्रिएशन बनाया, यहाँ पे हमने साइज हम यहाँ पे थ्री था, यहाँ पे मैं जीरो भी कर सकता हूँ क्योंकि इंडेक्स से जीरो से स्टार्ट होता है। यहाँ पे देखो अब यहाँ पे एक और चीज़ मैंने नवी बताई है कि यहाँ पे हम नेगेटिव में साइज़ नहीं दे सकते, साइज़ हमेशा पॉजिटिव में होएगा। नेगेटिव में कैसे करेगा वो, जीरो हो सकता है पर जीरो से नीचे नहीं हो सकता, तो ये गलत हो जाएगी डेक्लेरेशन, ठीक है। अब हम बात करेंगे इनिशियलाइजेशन, जो फाइनल स्टेप होता है। डेक्लेरेशन कर लिया, क्रिएशन कर लिया, अब होएगा इनिशियलाइजेशन। तो इनिशियलाइजेशन में क्या होएगा, देखो यहाँ पे हमने जो साइज़ दे दिया था, पहले हमने बनाया वेरिएबल, उसके बाद हमने साइज़ दिया। अब साइज़ के बाद हम क्या करेंगे कि उसके अंदर वैल्यू को स्टोर करवाएंगे। तो मैंने इसकी वैल्यू टेन दे दी। तो पहले ए का जो साइज़ दे दिया जीरो, जीरो जो इंडेक्स पे क्या वैल्यू होएगी टेन। ए का मैंने array ए में मैंने साइज़ दे दिया वन, तो वन इंडेक्स पे क्या वैल्यू होएगी ट्वेंटी। array टू में क्या वैल्यू होएगी थर्टी, ठीक है। तो ऐसे हमने वैल्यू को स्टोर करवाना है। देखो इंट ए array, array के अंदर मैंने टेन ट्वेंटी थर्टी तीनों वैल्यू को स्टोर करवा दिया। अब हमने देखो क्या सीखना, declaration plus creation plus initialization. पहले हमने बनाया डेक्लेरेशन प्लस क्रिएशन बनाया ना, अब हम इनिशियलाइजेशन को भी साथ में करेंगे और तीनों का देखना अब कैसे बनेगा। देखो पहले हमने बनाया था डेक्लेरेशन इंट ए, इतना हो गया। उसके बाद हमने बनाया क्रिएशन, क्रिएशन आएगा A equal to new int, यहाँ पे हमने साइज देना, ठीक है। तो मैंने यहाँ, यहाँ पे साइज नहीं दिया। उसके बाद इनिशियलाइजेशन में क्या होगा कि उसके अंदर मैंने वैल्यू को स्टोर करना, तो टेन ट्वेंटी थर्टी, तो ये वैल्यू होगी इनिशियलाइजेशन की, और इसके साथ क्या होता है कि वैल्यू स्टोर हो जाएगी हमारे array में, ठीक है। तो ये हमारा बन गया declaration plus creation plus initialization. तो ये क्या होता है, एक प्रकार का array होता है, ये पूरा बन गया array, ठीक है फ्रेंड्स, ये पूरा बन गया array, और वो भी वन डी array. ये सिर्फ वन डी array बनेगा, रोज में या फिर कॉलम्स में, किसी भी फॉर्म में हम स्टोर कर सकते हैं। अब देखो फाइनल आ रहा है हमारा प्रैक्टिकल का सेक्शन। यहाँ पे हमने कर, चेक करना है retrieve information from array and print. Array का प्रोग्राम बनाएंगे और उसमें से हम इंफॉर्मेशन को प्रिंट करवाएंगे। देखो सबसे पहले हमने क्या लिया, एक पूरा declaration plus creation plus initialization करके एक array बनाया इंट ए इक्वल टू इसके अंदर मैंने वैल्यू स्टोर करवा दी टेन ट्वेंटी एंड थर्टी ये पूरा हमारा array बन गया इंट ए ठीक है। उसके बाद हमने फोर लगाया, फोर लूप लगा के int i equal to zero, i i less than equal to a dot length, a की ए की जो हमने लेंथ निकाल दी है और प्लस प्लस करते जाएंगे। तो देखो अब यहाँ पे हमने प्रिंट क्या करवा देना, ए को, ए की लेंथ निकाल दी और प्रिंट हमने करवा देना ए। अब इसमें ए की लेंथ, अब इसमें बताऊँ आपको आउटपुट क्या आएगा। हमने यहाँ पे ए डॉट लेंथ किया है, it means कि हमने ए की लेंथ निकालनी है। तो, तो देखो आप खुद ही देख लो ए की लेंथ कितनी बनेगी, zero one two, zero one two. Index किससे, जीरो से स्टार्ट होता है ना, तो ये जीरो में जाएगा, ये वन में जाएगा और ये टू में, मतलब कि ये जीरो कॉलम में, ये वन कॉलम में, ये टू कॉलम में। अगर हम रो की बात करें तो ये जीरो रो में, ये वन रो में, ये टू रो में, ठीक है। तो जीरो वन टू तीन कॉलम बनेंगे या तीन रो बनेगी, ठीक है। तो इसका प्रिंट ये आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैंने आपको प्रिंट भी बता दिया सिंपल सा। तो ऐसे ये होता है, ऐसे ये हमारा array परफॉर्म होता है। तो ये था पूरा एक, ये पूरा आप प्रोग्राम समझ लो एक वन डी array था, ठीक है। वन डी array मतलब सिंगल डायमेंशनल array, ये था सिंगल डायमेंशनल array. तो फ्रेंड्स अभी ना वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, तो टू अभी हमने टू डी array भी करना है और थ्री डी array भी करना है, तो वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है। अब हम टू डी और थ्री डी array को ना नेक्स्ट पार्ट में बनाऊंगा, उसमें हम उसको क्लियर करेंगे, क्योंकि टू डी और थ्री डी array थोड़ा इंपॉर्टेंट भी है और थोड़ा उसका पार्ट बड़ा भी है, ठीक है। उसमें एग्जाम्पल भी बड़ी है और प्रैक्टिकल भी थोड़ा सा बड़ा है, ठीक है। तो टू डी और थ्री डी array को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो आज के लिए इतना था, हमने वन डी array को कंप्लीट कर लिया। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और टू डी और थ्री डी को कंप्लीट करेंगे नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है friends. Till then thank you so much.